नमस्कार। आज हम एक बहुत ही महत्वपूर्ण विषय पर चर्चा करने जा रहे हैं, the value of today, आज का महत्व, how to live today, आज कैसे जिएं, कैसे आज का दिन हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण सिद्ध हो सकता है। जो आज हम करेंगे बाकी सारे जीवन को प्रभावित करेगा। आज टुडे, जो कल गुजर गया उसका टुमारो है, टुमारो जो आएगा उसका आज यस्टरडे है। हजारों कल चले गए, thousands of yesterdays have gone, हजारों कल आएंगे, thousands of tomorrows will come, but today is only one, आज सिर्फ एक है। अरे आज अच्छी तरह से जीने वाला व्यक्ति जिंदगी में खुश रहता है और सफल होता है। मेरे एक मित्र हैं अमेरिका में, वो कहते हैं every day is my birthday, मैं हर दिन को इस प्रकार से मनाता हूं जैसे कि मेरा वो जन्मदिन है, उत्साह से, उमंग से, आशा से। वैसे जीना चाहिए। शैली कहता है, प्रसिद्ध कवि, कि भूतकाल की स्मृतियों में मत खो जाओ, भविष्य की आस में अपने आप को मत डुबो। ना भविष्य का भय होना चाहिए, ना भूतकाल की कोई निराशा का भाव हमें हृदय में रखना चाहिए। आज को सुंदर बनाना है, क्योंकि आज हमारे बाकी बचे हुए सारे जीवन का पहला दिन है। Today is the first day of the rest of our life. तो करें क्या? पहली चीज, इसका स्वागत कीजिए इमरसन की तरह से, जो कहता था, भगवान धन्यवाद, तूने आज मुझे एक दिवस और दिया, आज मैं चंद्रमा और सूर्य की संगत का आनंद लूंगा, समुद्र से आने वाली समीर मेरे हृदय को स्पंदित करेगी। आज मैं पशु, पक्षी, वृक्ष, हरियाली, पुष्प, सबकी संगत का आनंद लूंगा। और आनंद लूंगा मैं बड़े व्यक्तियों का, बूढ़े व्यक्तियों का, नौजवानों का, परिवार के लोगों का, मित्रों का, बच्चों का। मेरा हर क्षण सुंदरता से गुजरेगा। और इमरसन सारा दिन मुस्कुराते हुए सारे दिन का स्वागत करता था। हमें भी ऐसा ही करना चाहिए। नंबर दो, हमें संकल्प करने चाहिए कि आज मुझे क्या करना है और अपने जीवन को अधिक अच्छी प्रकार से उसको विराट रूप देने के लिए, उसके पुनर्निर्माण के लिए संकल्प करने चाहिए। आज मेरा दिन बहुत अच्छा होगा, अच्छा हो जाएगा। आज मैं खुश रहूंगा, आप रहने लग जाएंगे। आज मेरा दिन दूसरों की सेवा में गुजरेगा, सचमुच गुजर जाएगा। आज मैं बहुत अच्छा काम करूंगा, सचमुच हो जाएगा। जैसे आपके संकल्प होंगे वैसा ही आपको प्रतिफल मिलेगा। तीसरी चीज, योजना बनाइए दिन की, planning for the day, to do list.
And planning for next week, अगले हफ्ते के लिए, अगले महीने के लिए भी। स्वास्थ्य के लिए क्या समय दूंगा, अध्ययन के लिए, मनन के लिए, चिंतन के लिए, मंथन के लिए, अर्चना के लिए, और मित्रों के लिए, परिवार के लिए, कर्म के लिए, कर्तव्य के लिए मुझे कब कब क्या करना है। जीवन को संतुलित बनाऊंगा। It will be a rainbow life. और चौथी बात यह है कि हम कुछ चीज नया करेंगे, आज कुछ नई चीज करेंगे जिससे कि हमारे जीवन को अधिक आनंद मिले, सफलता मिले, संतोष मिले। हो सकता है मैं आज एक नई किताब पढ़ूं, हो सकता है कि आज मैं नया विषय शुरू करूं, हो सकता है कि आज मैं नई बागवानी शुरू करूं, हो सकता है आज मैं नया गीत गाऊं, हो सकता है आज मैं नए संगीत की ओर बढ़ूं, हो सकता है नया मित्र बनाऊं, हो सकता है नई पहल करूं, हो सकता है नया व्यवसाय शुरू करूं, हो सकता है नया कॉन्टैक्ट बनाऊं, हो सकता है नवजीवन प्राप्त करूं। और पांचवी बात यह कि जो चीज़ें मैं पहले से कर रहा हूं और मैंने रोक रखी हैं, उनका वापस मैं आनंदपूर्ण ढंग से उनका पुनर्आरंभ करूं। समारंभ किया था, रुक गया था, मैं वापस वो करूंगा। जो किताब मैंने पढ़ते पढ़ते छोड़ दी थी, जो कर्म करते करते मैंने छोड़ दिया था, जो नया व्यवसाय आरंभ किया था उस पर चिंतन नहीं किया था, कुछ ना कुछ तो ऐसा होगा ही जो आप करना चाहते थे वो आप बीच में आपने रोक दिया, उसको वापस शुरू करिए। और छठी बात ये कि सारा दिन उमंग और उत्साह से गुजारिए, आनंद बांटिए, आनंद का निर्माण कीजिए, आशावादी रहिए, निराशावादी मत रहिए, धन्यवाद दीजिए सबको, कृतज्ञता का भाव व्यक्त कीजिए प्रभु के प्रति भी कि उसने इतना सुंदर आपको दिवस दिया। और अंत में जैसा जॉर्ज बर्नार्ड शॉ कहते हैं, महान व्यक्ति वो है जो अपने आप को पंद्रह मिनट रोज देता है। दीजिए पंद्रह मिनट रात को, बैठिए, मनन चिंतन कीजिए, इंट्रोस्पेक्शन कीजिए, डायरी में लिखिए, इवैल्यूएशन कीजिए, कैसे दिन गुजारा, कहीं कमियां तो नहीं रह गई, क्या मैंने अपने कर्तव्यों का पालन किया, आज मैं खुश रहा, क्रोध तो नहीं किया, चिंता तो नहीं की, मैंने प्रेम किया, मैंने स्वास्थ्य का ध्यान रखा, मस्तिष्क का विकास किया, क्या मैंने प्राणायाम किया, एक्सरसाइज की, क्या मैंने मेडिटेशन किया, क्या मैंने प्रभु की संगत में कुछ समय गुजारा। प्रभु मुझे बार बार कहता रहता है, मांगने रोज आते हो, कभी मिलने भी आया करो। क्या मैं प्रभु से मिला? चिंतन कीजिए, मनन कीजिए, आज के दिन को अच्छी प्रकार से गुजारिए। मूल्यवान है ये, it is precious. और ये भाव आएगा, जीवन सुंदर हो जाएगा। नमस्कार।